दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 6.1 से क्वेश्चन नंबर 8 का 1 है। Express 49 as the sum of seven odd numbers. मुझे क्या करना 49 को क्या करना, sum of the seven odd numbers में इसको वो करना है, लिखना है, ठीक है। Sum of the seven odd numbers 49, जिस और उनका सम कितना आना चाहिए, 49 आना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे इसको, देखो ऑड सेवन ऑड्स लिखने, एक तो वन हो गया, इसके बाद क्या आता है थ्री ऑड नंबर्स आता है, इसके बाद क्या आता है फाइव आता है ऑड नंबर, उसके बाद हमारा सेवन आता है, उसके बाद नाइन आता है, उसके बाद कितना आता है इलेवन आता है। अब देखो one two three four five six हुआ, तो एक और लिखेंगे सेवन। देखो बोला था forty nine at the sum of the seven odd numbers, ठीक है। तो one two three four five six seven, तो ये कितना हो गया फोर्टी नाइन को हम कैसे लिख सकते हैं ऑड नंबर्स में, इस ढंग से लिख सकते हैं। ओके, क्या लिख सकते हैं one three five seven nine eleven और ट्वेल्व। ऑड नंबर्स क्या होते हैं जो टू से कंप्लीट डिवाइड नहीं होते। ओके, ऐसे सेकंड हमारा सेकंड पार्ट है एक्सप्रेस वन ट्वेंटी वन। आप किसको लिखना one twenty one as the sum of eleven odds number. Eleven odds के नंबर वन ट्वेंटी वन को, वन ट्वेंटी वन को मुझे इलेवन ऑड्स नंबर में लिखना है। तो पहले तो क्या होगा, वन ही होगा, उसके बाद क्या है थ्री है, फिर कितना है फाइव होगा, फिर सेवन, उसके बाद नाइन, सेवन के बाद नाइन होता है, फिर इलेवन होता है, और फिर थर्टीन, फिर हमारा फिफ्टीन होता है, फिर सेवनटीन, कितने हो गए one two three four five six seven eight nine हो गए। हमें कितने मिलेंगे ना इलेवन, फिर नाइनटीन होता है और प्लस ट्वेंटी वन होता है, फिर कितना होगा ट्वेंटी वन। तो ये हो गए वन हंड्रेड ट्वेंटी वन को अगर हम सेवन इलेवन ऑड नंबर्स के रूप में लिखें तो ये वो नंबर्स होंगे। ओके।